नमस्कार, Capital TV का खास शो सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। पिछले कुछ दिनों से देश में हिंदू मुस्लिम में वैचारिक तलवारें खिंची हैं। वैसे राजनीति और धर्म दो अलग-अलग विषय वस्तु है, दोनों को एक करके नहीं देखा जा सकता। पर कुछ लोग राजनीति चमकाने के लिए धर्म की आड़ में इन दिनों ऊट पटांग बयान दे रहे हैं, हिंदू भावनाओं को आहत करने का काम कर रहे हैं। Sanatan Dharma को लेकर जबरदस्त बहस भी हो रही है। पर इसी बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने बड़ा बयान दे दिया। Yogi Adityanath ने कहा कि Sanatan Dharma भारत का राष्ट्रीय धर्म है। हम सब अपने स्वार्थों से ऊपर उठ करके इस राष्ट्रीय धर्म से जुड़ते हैं ताकि हमारा देश सुरक्षित हो। पर मुख्यमंत्री योगी के इस बयान को लेकर जबरदस्त जंग छिड़ गई है। तो आज सवाल योगी के बयान को लेकर ही करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
योगी का ये बयान क्या इशारा कर रहा है?
देखिए, योगी ने इशारा कर दिया है कि वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से पीएम के अगले उम्मीदवार होंगे।
जी।
अगले मतलब ऐसा नहीं है कि अगले लोकसभा चुनाव में, यानी कि पीएम मोदी के उत्तराधिकारी बनने की जो क्षमता है वो अब CM Yogi Adityanath के अंदर ही है।
हम्म। जी।
Yogi Adityanath वो करने वाले हैं जो अब तक भारत के इतिहास में किसी राजनीतिक पार्टी ने और किसी नेता ने नहीं किया।
हाँ। जी।
वो इसी बात का इशारा कर रहे हैं कि भारत में Sanatan Dharma ही राष्ट्रीय धर्म है और ये कोई गलत बात नहीं है, ये कोई झूठी बात भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
इस पर चर्चा होनी ही नहीं चाहिए इस बात को लेकर कि Sanatan Dharma को भारत का राष्ट्रीय धर्म बताने के लिए इसका विरोध किया जाए।
हम्म।
यहाँ सारे धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन सारे धर्म के लोगों के रहने के बावजूद हिंदुस्तान की सभ्यता और संस्कृति किस धर्म के तरफ से है, ये कोई उसका जवाब दे दे। क्या कोई भी दुनिया में ऐसी संस्कृति है, ऐसा धर्म है जो बाहर के देशों के थोपे हुए संस्कृति और धर्म को अपना राष्ट्रीय पहचान बना सकता है?
जी।
दुनिया का कोई भी ऐसा मुल्क हो, अगर यूरोप में जाएं या फिर अरब में जाएं, अफ्रीका में जाएं, किसी भी महाद्वीप में भी जाएं, तो वहां पर किसी भी देश को अगर देख लें तो क्या वो अपनी प्राचीन विरासत, संस्कृति और धर्म को त्याग चुका है?
हम्म। हम्म। जी।
सेकुलर देश तो पूरा यूरोप भी है, अमेरिका भी अपने आप को सेकुलर कहता है, लेकिन वहां की पहचान किस आधार पर है और हिंदुस्तान की पहचान दूसरे देश किस आधार पर रखते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
एक विवाद होता है या कोई भी एक मुद्दा उठता है तो पूरी दुनिया के देश भारत को हिंदुओं का राष्ट्र कहता है।
बिल्कुल।
अगर जहां तक पाकिस्तान की बात है तो पाकिस्तान के अखबारों में छपने वाली खबरें और भारत और पाकिस्तान के बीच जितने भी युद्ध हुए, उस समय युद्ध की जो रिपोर्टिंग थी उस पर नजर डालेंगी तो हमेशा से पाकिस्तान ने भारत को काफिरों का देश कहा है, हिंदुओं का देश कहा है।
हम्म। जी।
पाकिस्तान या फिर अरब के देशों को इससे कोई मतलब नहीं है कि हिंदुस्तान में कितने मुसलमान रह रहे हैं। वो सिर्फ इस बात के लिए हिंदुस्तान के मुसलमानों का उपयोग करता है कि वो लोग यहां से उनके लिए कुछ कर सकें।
जी।
लेकिन जहां तक सवाल हमारी संस्कृति का है तो इस्लाम यहां पर जो अभी सबसे बड़ा अल्पसंख्यक धर्म है, यहां के लोग हैं, सबसे बड़ा अल्पसंख्यक कहा जा सकता है क्योंकि अल्पसंख्यकों में सबसे ज्यादा जनसंख्या इसी की है।
जी।
तो वो इस्लाम कब यहां की संस्कृति का हिस्सा रहा?
हम्म।
धर्म का मतलब सबसे बड़ी पहचान जो धर्म की होती है उसके संस्कृति से होती है, जीवन शैली से होती है, सिर्फ पूजा पाठ से नहीं होती है।
जी।
लेकिन जो भी दूसरा धर्म यहां पर है उसकी परंपराएं, उसकी जड़ें क्या हिंदुस्तान में है? हिंदुस्तान ने बहुत सारे आक्रमण झेले, लेकिन इस्लामिक आक्रमण के पहले जो भी आए हिंदुस्तान में, चाहे शक आए, कुषाण आए, ये सारे के सारे यहां आए और यहीं के होके रह गए। कुछ ने हिंदू धर्म अपना लिया तो कुछ ने बौद्ध धर्म अपना लिया।
जी।
लेकिन इस्लाम जब यहां पर आया तो ये फोर्सफुली, जबरदस्ती यहां पर अपने धर्म को थोपने की कोशिश की जो अब तक जारी है।
जी।
तो ये विवाद का विषय ही नहीं है कि हिंदुस्तान में राष्ट्रीय धर्म के तौर पर Sanatan Dharma को मान्यता मिलनी चाहिए।
लेकिन विवाद तो कांग्रेस उठा रही है, कई सवाल उठा रही है। वो पूछ रही है कि बाकी के धर्म फिर कहाँ चले गए?
बिल्कुल ये सवाल कांग्रेस उठाएगी भी, क्योंकि कांग्रेस ने ही तो इसे दबाया है। कांग्रेस, अगर कांग्रेस की बात करते हैं और संविधान की बात करते हैं तो क्या संविधान निर्माण के समय, संविधान निर्माण करने वाले संविधान सभा में कोई भी ऐसे बड़े नेता, बुद्धिजीवी थे जो चाहते थे कि भारत एक पंथ निरपेक्ष, धर्म धर्म निरपेक्ष राष्ट्र बने?
जी।
यहां तो धर्म निरपेक्षता की बात ही नहीं हुई है, पंथ निरपेक्षता की बात ही नहीं हुई। जब बात उठी भी संविधान सभा में, इस पर लंबी चर्चा हुई। उसके बाद जो बाबा साहेब अंबेडकर की बात ये लोग करते हैं, इन लोगों ने भी नकार दिया था कि सेकुलर शब्द, धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ने की जरूरत नहीं है।
जी।
ये तो इंदिरा गांधी ने संविधान संशोधन करके सेकुलर शब्द प्रियम्बल में डाला, पंथ निरपेक्ष बना दिया, धर्म निरपेक्ष बना दिया। लेकिन निरपेक्षता का मतलब क्या है? ये एक राजनीतिक टर्म है कि सत्ता, शासन धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं करेगी।
जी।
ये अफर्मेटिव एक्शन, सकारात्मक कार्रवाई कही जा सकती है कि हम धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं करेंगे। लेकिन राष्ट्र का कोई धर्म न हो, अगर व्यक्ति का कोई धर्म न हो तो वो व्यक्ति कैसे हो सकता है? तो राष्ट्र को हम क्या मानते हैं? राष्ट्र की पहचान कैसे होगी? अगर राष्ट्र है, भारत है, तो हम भारत माता कहते हैं, वो भी इंडिविजुअलिटी है, पहचान है। तो भारत माता कहते हैं तो उस भारत माता का कोई तो धर्म होगा।
बिल्कुल।
ऐसा तो नहीं है कि भारत माता के हाथों में इस्लाम का वो हरा वाला झंडा दिखा देंगे।
बिल्कुल नहीं।
भारत माता का मतलब है कि सनातन संस्कृति से जुड़े हुए वो हिंदू धर्म के प्रतीक है। तो फिर राष्ट्र का धर्म क्यों नहीं होना चाहिए? CM Yogi Adityanath ने यही बात कही है कि हमारा राष्ट्रीय धर्म तो Sanatan Dharma है ही, सनातन संस्कृति का पालन सबको करना चाहिए। हम अरब से लाए हुई परंपराओं का पालन क्यों करें, उस संस्कृति का पालन क्यों करें? यहाँ के मुसलमान यहाँ पर रह रहे हैं, लेकिन क्या उनकी परंपराएं सनातन परंपराओं से मेल खाती है? अगर हम किसी मुसलमान के नाम का जिक्र करें तो क्या अगर 500 सालों तक की बात छोड़ दें, बीच के जो मुगल काल आया, सल्तनत काल आया, यानी कि मुसलमानों का जो शासन रही यहाँ पर, उससे पहले क्या हमारे प्राचीन कालीन व्यवस्था में, संस्कृति में कोई ऐसा नाम मिलेगा जिसका सलमान के साथ जुड़ा हो? यानी सलमान, शहीद, फलना ढेकना, जो भी नाम इस्लामिक नाम है, ये अरब से लाए गए हैं, यहाँ की पहचान तो नहीं रही है। चाहे भारत की हजारों साल प्राचीन जो संस्कृति है उसमें एक नाम भी ऐसा नहीं होगा। रहन सहन, खान पीन, खाने पीने का तरीका, पूरी की पूरी जीवन शैली ये अरब से लाकर यहां पर उस परंपरा का निर्वहन कर रहे हैं। तो ये हमारी संस्कृति के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, जीवन शैली को बदलने की कोशिश कर रहे हैं।
लेकिन ये मुद्दा तो सुरक्षा को लेकर भी एक बड़ा मुद्दा है, पर ये लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं?
बिल्कुल इनको समझना चाहिए, लेकिन जिसने इसी को राजनीति का आधार बना लिया है, सबसे पहले ये बात उठी थी कांग्रेस के अंदर भी, राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा हुई इस बात को लेके कि क्या राजनीति को धर्म के साथ मेलजोल रखना चाहिए, राजनीति और धर्म को थोड़ा अलग-अलग करके नहीं चलाना चाहिए। लेकिन नहीं, ये बात आज कांग्रेस उठा रही है, सवाल उठा रही है कि भारतीय जनता पार्टी ध्रुवीकरण करती है,
जी, अखिलेश यादव कह रहे हैं बीजेपी का ये मेन एजेंडा है।
बीजेपी का मेन एजेंडा है, लेकिन इन लोगों का एजेंडा क्या है? ध्रुवीकरण इसे कहेंगे।
या एंटी ध्रुवीकरण कहेंगे, ये दो अलग अलग सवाल है। जैसे लव जिहाद होता है और एंटी लव जिहाद होता है। लव जिहाद इन लोगों ने शुरू किया, उसके बाद कहीं कहीं ऐसा देखने को मिला कि किस कुछ हिंदू लड़कों ने भी मुस्लिम लड़कियों के साथ शादी की, जिसे एंटी लव जिहाद का नाम इन लोगों ने दिया। उसी तरीके से पोलराइजेशन की बात करते हैं, एक पोलराइजेशन और एंटी पोलराइजेशन की बात होगी। ध्रुवीकरण किसने पहले की? अगर सत्तर सालों में भारतीय जनता पार्टी या संघ की बात है या जनसंघ की बात है, जो भारतीय जनता पार्टी से पहले पार्टी थी, क्या इन लोगों को हिंदुओं का वोट मिलता रहा? अगर हिंदुओं का ध्रुवीकरण पहले हो गया होता तो कांग्रेस के बदले जनसंघ की सरकार बनी होती, भारतीय जनता पार्टी की सरकार शुरू से बनी होती। लेकिन इन लोगों ने मुसलमानों का ध्रुवीकरण किया। आज भी क्या हो रहा है, उत्तर प्रदेश में मुसलमानों का ध्रुवीकरण करने के लिए अखिलेश यादव एड़ी चोटी का जोड़ लगा रखे हैं। वो चाहते हैं कि पूरी तरीके से मुसलमान हमें वोट दें। इसीलिए जहां-जहां अब जो स्थिति बनी है कि जिन राज्यों में चुनाव हो रहा है वहां पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मुसलमानों ने टैक्टिकल वोटिंग करना शुरू कर दिया है। उत्तर प्रदेश में वो मायावती को वोट नहीं देंगे, चाहे मायावती उत्तर प्रदेश विधानसभा में साठ से ज्यादा उम्मीदवार मुसलमान खड़ा कर ले, वो कांग्रेस को वोट नहीं देंगे, क्योंकि कांग्रेस साठ सत्तर उम्मीदवार खड़ा कर चुकी है, लेकिन फिर भी वो वोट किसको देंगे? अखिलेश यादव को। यह टैक्टिकल वोटिंग है कि भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए अखिलेश को पूरी तरह से समर्थन करो, बिखराव होगा तो भाजपा जीतेगी। उसी तरीके से दिल्ली हो या पश्चिम बंगाल हो, हर जगह मुसलमानों ने टैक्टिकल वोटिंग की। लेकिन फिर भी इतना होने के बावजूद अभी तक एंटी पोलराइजेशन यानी कि जो इसके खिलाफ ध्रुवीकरण हिंदुओं का होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है। और ये लोग कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा हिंदुओं के लिए हिंदुओं का समर्थन करना या हिंदुत्व की बात करना है।
लेकिन अब तो हिंदू भी जाग रहा है।
बिल्कुल जागना ही चाहिए। अभी गति थोड़ी धीरी है, धीमी गति से जाग रहे हैं, धीरे धीरे। अभी जो जागने की गति है उसका आधार इसी स्तर पर हो सकता है कि अभी भी भारतीय जनता पार्टी को हिंदुत्व के आधार पर वोट नहीं मिलता है। जो सारी की सारी पार्टियां विपक्षी कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा ही हिंदू राष्ट्र है, तो हिंदू राष्ट्र के नाम पर एक बार अस्सी परसेंट वोट तो मिल जाए, क्योंकि अस्सी परसेंट तो हिंदू हैं।
लेकिन इस बार तो भव्य ram mandir का निर्माण हो रहा है, क्या मिलेगा वोट?
मिलना तो चाहिए। भव्य ram mandir छब्बीस जनवरी को झांकियों में जिस तरीके से हिंदुत्व का परिचय दिया गया, दिया गया कि हाँ भारत की संस्कृति हिंदुत्व की ही है, भारत की संस्कृति सनातन संस्कृति ही है, इसके साथ छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता। पहले कैसी झांकियां होती थी वो सब लोगों ने देखा है।
वहां की पहचान, राज्य की पहचान दूसरे स्तर पर दिखाए जाते थे। जम्मू कश्मीर की पहचान अब अमरनाथ की गुफा, बाबा बर्फानी दिखाए जाएंगे।
जी, जी।
तो ये स्थितियां जो बदली है उसमें Yogi Adityanath ने एक संकेत दिया है कि भारतीय जनता पार्टी में अब वो पीएम मोदी के उत्तराधिकारी बनने वाले हैं।
जी, सर्वे भी यही कह रहा है कि अमित शाह और Yogi Adityanath में कड़ी टक्कर है।
बिल्कुल।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने Sanatan Dharma पर ऐसा बयान दिया है जिस पर सियासी बवाल भड़क गया है। सार्वजनिक समारोह के दौरान उन्होंने साफ कहा कि Sanatan Dharma भारत का राष्ट्रीय धर्म है, पर यह बयान कांग्रेस को रास नहीं आया। कांग्रेस सवाल पूछ रही है कि सिख, जैन, बौद्ध, निरंकार, ईसाई और इस्लाम धर्म क्या खत्म हो चुके हैं। योगी के बयान पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।